हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का gk track यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए science के 25 वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि अधिकांश एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसलिए वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखते रहिए। और अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही उसके साइड में बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आप आने वाली सभी वीडियो को देख सकें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन है, शरीर का घाव किस विटामिन से जल्दी भर जाता है? देखिए जितने भी क्वेश्चन मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ, अगर आपको उनमें से किसी का भी आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, विटामिन सी। आपको याद रखना है विटामिन सी से शरीर का घाव जल्दी भर जाता है। और देखिए विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या होता है? एस्कॉर्बिक एसिड, यानी कि एस्कॉर्बिक अम्ल इसका रासायनिक नाम होता है। और विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी रोग होता है। तो आपको ये सभी याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, विटामिन बी ट्वेल्व में। आपको याद रखना है इसमें कोबाल्ट पाया जाता है। और विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम क्या होता है? साइनोकोबाल्मिन इसका रासायनिक नाम होता है। और इसकी कमी से होने वाला रोग है एनीमिया। तो आपको ये भी याद रखना है। और देखिए जितने भी विटामिन है इसके ऊपर मैं पहले से ही एक वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो आप उसे ज़रूर देखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्न में से रक्तदाब का मापक यंत्र कौन सा है? राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, स्फैग्मोमैनोमीटर। आपको याद रखना है इससे ब्लड प्रेशर यानी कि रक्तदाब मापा जाता है। और यहाँ पर बात करें स्फेरोमीटर की, तो इससे किसी सतह की वक्रता मापी जाती है। और यहाँ पर एनीमोमीटर का उपयोग हवा की शक्ति तथा गति की माप के लिए किया जाता है। और यहाँ पर बात करें फैदोमीटर की, तो आप सभी को पता होगा फैदोमीटर से समुद्र की गहराई मापी जाती है। तो आपको ये सभी याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, रदरफोर्ड ने। आपको याद रखना है परमाणु के नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, एडवर्ड जेनर ने। आपको याद रखना है चेचक की खोज एडवर्ड जेनर ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, रक्त परिवहन की खोज किसने की थी? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, विलियम हार्वे ने। देखिए ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है। देखिए इसमें तो पूछा गया था कि रक्त परिवहन की खोज किसने की थी, तो आपको याद रखना है विलियम हार्वे ने की थी। अगर आपसे पूछा जाए कि रक्त समूह की खोज किसने की थी, तो आपको याद रखना है रक्त समूह की खोज लैंडस्टीनर ने की थी। तो आपको दोनों याद रखने हैं, दोनों वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिक्कों के अध्ययन को क्या कहा जाता है?
सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा न्यूमिस्मेटिक। आपको याद रखना है सिक्कों के अध्ययन को न्यूमिस्मेटिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा माइकोलॉजी। आपको याद रखना है। और यहाँ पर बात करें नेफ्रोलॉजी की, तो गुर्दे के अध्ययन को नेफ्रोलॉजी कहा जाता है और शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहा जाता है। और यहाँ पर ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ, न्यूमिस्मेटिक किसके अध्ययन को कहा जाता है? सिक्कों के अध्ययन को कहा जाता है। तो आपको सभी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा स्लाइडेन एवं स्वान ने। आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन कई बार 2018 के railway group d एग्जाम में पूछा गया था, तो आप इसे जरूर याद रखेंगे। और आपको याद रखना है कि कोशिका का अध्ययन क्या कहलाता है? साइटोलॉजी कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस है, परमाणु बम किस अभिक्रिया पर आधारित होता है? सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा नाभिकीय विखंडन पर। आप सभी को पता भी होगा। अगर हम बात करें हाइड्रोजन बम की, हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित होता है? तो हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन पर आधारित होता है और परमाणु बम नाभिकीय विखंडन पर। तो आपको ये दोनों याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पुरुषों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा वेसेक्टोमी। आपको याद रखना है पुरुषों की नसबंदी को कहा जाता है। और यहाँ पर बात करें महिलाओं की नसबंदी यानी स्त्रियों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? तो ट्यूबेक्टोमी कहा जाता है महिलाओं की नसबंदी को। और यहाँ पर अगर बात करें डेमोग्राफी की, तो डेमोग्राफी ये जनसंख्या के अध्ययन को कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापी जाती है? सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा लैक्टोमीटर से। आपको याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वायुमंडल की आर्द्रता किससे मापी जाती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा हाइग्रोमीटर से। देखिए आपको याद रखना है, देखिए यहाँ पर ये हाइग्रोमीटर है और यहाँ पर आप ऑप्शन बी देख सकते हैं, ये हाइड्रोमीटर है। तो कई लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और इसका आंसर गलत कर देते हैं। तो आपको याद रखना है वायुमंडल की आर्द्रता हाइग्रोमीटर से मापी जाती है और हाइड्रोमीटर से द्रव का अपेक्षित घनत्व मापा जाता है। तो आपको दोनों याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा विटामिन गर्म करने पर नष्ट हो जाता है? राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा विटामिन सी। देखिए आप सभी को पता भी होगा इसके बारे में, गर्म करने पर विटामिन सी नष्ट हो जाता है। और देखिए ये जो विटामिन का चैप्टर है वेरी इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मैं पहले से एक वीडियो बना चुका हूँ जो मैंने आपको पहले बता दिया है, तो आप उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, रक्त का थक्का बनाने में कौन सा विटामिन सहायक होता है?
राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा विटामिन के। आपको याद रखना है रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है और इसका जो रासायनिक नाम होता है फिलोक्विनोन होता है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव मस्तिष्क कितने ग्राम का होता है? सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 1350 ग्राम। आपको याद रखना है जो मानव का मस्तिष्क होता है उसका जो वजन होता है 1350 ग्राम होता है। और देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है, तो आपको याद रखना है मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग प्रमस्तिष्क होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा पिट्यूटरी ग्रंथि। आपको याद रखना है ये मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि होती है। और देखिए इसे ही मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है, आपको याद रखना है। और ये कहाँ पर होती है? ये मस्तिष्क में मटर के दाने के समान होती है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा अंग मानव शरीर में पित्त उत्पन्न करता है? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा यकृत। यकृत पित्त उत्पन्न करता है यानी कि लीवर, आपको याद रखना है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि पित्त जमा कहाँ होता है तो आपको याद रखना है ये पित्ताशय में जमा होता है, और उत्पन्न यानी कि कहाँ से होता है तो यकृत से होता है, तो आपको दोनों याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव रक्त का PH मान कितना होता है? राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 7.4। आप सभी को पता होगा। देखिए पहले से ही मैं इस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो आप उसे एक बार जरूर देखिएगा। ये जो टॉपिक है PH वैल्यू का वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन अधिकतर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप इस टॉपिक को अपना पक्का कर लीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है, मानव शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा ऑक्सीजन का परिवहन करना। ये हीमोग्लोबिन का कार्य होता है, आपको याद रखना है। और देखिए हीमोग्लोबिन में किसकी मात्रा पाई जाती है? आयरन की मात्रा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ज्योति तीव्रता का मात्रक क्या है? राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा कैंडेला। ज्योति तीव्रता का मात्रक होता है। और यहाँ पर बात करें केल्विन की तो ये ताप का मात्रक होता है। और यहाँ पर जो ल्यू, ल्यूमेन है ये ज्योति फ्लक्स का मात्रक होता है। और डेसिबल के बारे में आप सभी जानते हैं ये ध्वनि तीव्रता का मात्रक होता है। तो आपको चारों याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोशिका के अंदर ऊर्जा का निर्माण किसके द्वारा होता है?
सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा। आपको याद रखना है। और देखिए इसमें कार्बोहाइड्रेट का ऑक्सीकरण होता है जिससे एटीपी के रूप में ऊर्जा बनती है। तो आपको ये जरूर याद रखना है कि कोशिका के अंदर ऊर्जा का निर्माण माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा होता है और इसके अंदर जो ऊर्जा बनती है किस रूप में बनती है, तो एटीपी के रूप में बनती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? Right answer option A lysosome को। आपको याद रखना है इसे कोशिका की आत्महत्या की थैली कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुद्ध कार्बन का सबसे कठोर भाग कौन सा है? देखिए काफी आसान क्वेश्चन है, आप सभी को पता होगा। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा हीरा। ये शुद्ध कार्बन का सबसे कठोर भाग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शरीर से हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनी क्या कहलाती है? सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा सिरा। आपको याद रखना है शरीर से हृदय की ओर जो रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनी होती है उन्हें सिरा कहा जाता है। और अगर हम बात करें हृदय से शरीर की ओर रक्त ले जाने वाली रक्त वाहिनी क्या कहलाती है, तो उन्हें धमनी कहा जाता है। तो आपको दोनों याद रखने हैं, ये अधिकतर एग्जाम में दोनों पूछे जाते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे पहले के सभी वीडियो देख सकते हैं। आपके आने वाले एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए।